तो भाई लोग कैसे हो आप सब, उम्मीद है कि सब मस्त होंगे और ज़बरदस्त होंगे। तो क्या आप भी अपने Facebook account को डीएक्टिवेट करना चाहते हो या फिर उसे परमानेंटली डिलीट करना चाहते हो, तो ये वीडियो आप ही लोग के लिए होने वाला है। वीडियो बिल्कुल ही मैं शॉर्ट रखने वाला हूँ, तो वीडियो को कंप्लीट देख लेना ताकि तुम्हें हर एक प्रोसेस समझ में आ जाए। वैसे भी मैं वीडियो काफ़ी शॉर्ट रखता हूँ तो आप लोग का ज़्यादा टाइम भी वेस्ट नहीं होगा। और अगर वीडियो पसंद आ जाए तो भाई तो एक लाइक एंड कमेंट करना मत भूलना, ठीक है। तो चलो यार वीडियो मैं स्टार्ट कर देता हूँ। तो भाई आप सबसे पहले आपको Facebook account ओपन कर लेना है और प्रोफाइल पेज में या फिर होम पेज में कहीं पे भी होते हो तो आपको ये थ्री लाइन डॉट आपको अपर साइड में देखने को मिल जाएगा राइट साइड में, तो उस पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे इस पर क्लिक करोगे तो आपको सेटिंग ऑफ ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। घबराने की कोई बात नहीं है भाई, अगर आप क्रोम भी यूज़ कर रहे हो या फिर, या फिर फेसबुक लाइट या फिर फेसबुक के ऐप यूज़ कर रहे हो तो आपको ये ऑप्शन सेम देखने को मिलेगा, ठीक है। जैसे ही सेटिंग के ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो आपको फर्स्ट ऑप्शन पे ही पर्सनल इन्फॉर्मेशन का ऑप्शन दिख जाएगा, जस्ट उस पर सिंपली क्लिक करना है आपको। और जैसे ही नी-, देख क्लिक करोगे तो आपको नीचे में मैनेज Account का ऑप्शन दिख जाएगा। मैनेज Account के ऑप्शन पे क्लिक करना है और देख सकते हो ये लोड हो रहा है, तो आपको कुछ देर वेट करना पड़ेगा। तो जैसे ही ये लोड होता है मैं फिर आपको बताता हूँ कि आपको क्या करना है। तो भाई देख सकते हो कि ये लोड हो चुका है और आप देख सकते हो कि नीचे में आपको Account के बगल में Deactivate का ऑप्शन दिख रहा है। और जैसे ही इस पर क्लिक करोगे तो आपको जो भी पासवर्ड है इस Account का वो आपको क्लिक करना होगा वेरिफिकेशन के लिए। और जैसे इस पर पासवर्ड डालकर अगर आप कंटिन्यू पे क्लिक करते हो तो ये आपका जो Account है वो डीएक्टिवेट हो जाएगा, ठीक है। और अगर आप इस फॉरगॉट अगर आप पासवर्ड भूल चुके हो तो आपको कंटिन्यू के नीचे फॉरगॉटन पासवर्ड का ऑप्शन दिख जाएगा, तो आप उस पर फॉरगॉटन पासवर्ड करके आप, आपका जो मोबाइल नंबर जिस नंबर पे बना हुआ है उस पर आपका एक ओटीपी गिरेगा, तो उस ओटीपी को आप क्लिक करते हो, जैसे ही डालते हो तो आपको जो आपको एक जो नंबर है वो आपको मिल जाएगा पासवर्ड। फिर उस पासवर्ड को आप यहाँ पे डालकर परमानेंटली डीएक्टिवेट कर सकते हो, ठीक है। तो भाई यही था आज का वीडियो। और मैं एक वीडियो ऑलरेडी बना चुका था कि आप कैसे अपने फेस-, फेसबुक फ्रेंड का या फिर कोई भी आपको डिस्टर्ब कर रहा है तो उसके भी Account को, जो भी फेक Account है उसे भी आप डीएक्टिवेट कर देते हो, कैसे कर सकते हो, तो उसका Account आपको आई बटन पे देखने को मिल जाएगा। तो आज के लिए इतना भाई, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद and thanks for watching bro.